सन 1857 में राजस्थान के सभी राज्जों में अंग्रेजों का प्रभुत्व था मारवाड, मेवाड, जैपुर, जोधपुर और कोटा में कम्पनी के गवर्न जेनरल के प्रतिमिधी मौचोग थे इन सब के ऊपर था एजन्ट टू गवर्न जनरल जो अजमेर में रहता था उस समय राजस्थान में अंग्रेजों की छे चावनिया थी ये चावनिया नसीराबाद, नीमच, देवली, ब्यावर, एरनपुरा और खेरवाड़ा में स्थित थी इन चावनियों में पाँच हजार भारती ये सैनिक थे बेश के अन्य भागों की तरह राजस्थान में भी शेहरों और चावनियों में साधू और फकीरों के वेश में क्रांती के प्रचारक आई उन्होंने सैनिकों में चर्वी वाले कार्टूसों के खिलाफ प्रचार किया और विद्रों की भावना जगाई चर्वी वाले कार्टूसों की बात सैनिकों में बिजली के तरह प्हेल गयीँ अंग्रेज अपसरों ने जट पड़ देसी सिपाहियों से कार्दूस वापस ले लिए सिपाहियों का शक और भी पक्का हो गया तभी एक और अप्वा जंगल की आग की तरह फैली कि सिपाहियों को खाने के लिए जो आटा दिया जाता है उसमें हड्डियों का चूरा मिलाया जाता है इन बातों को लेकर भारतिय सिपाहियों में वित्रो की आग सुलगने लगी वो आपस में गुप्त मंत्रणाई करने लगे नसीरेबाथ में मेरट की बगावत की खबर मिलते ही अंग्रेज अफसरो ने छाबनियों के चारыл ओर गोले भरवा कर तोपे रखवा दी अब तो भारतिय सिपाही और भी परेशान हो गए कई जगा सिपाहियों ने अपने अंग्रेज अफसरों से उनके बदलते वहवार का कारण पूछा साहब क्या यह सब तयारियां हमें दबाने के लिए की जा रही है वह तुम लोग तो अच्छा आडमी है यह सब तुमारी भलाई के लिए है तो यह बात सच है आखिर 28 मई 1857 को दोपहर तीन बचे पंद्रवी इंफेंट्री के सिपाहियों ने क्रांत्युका बिकुल फूफ दिया वो अपने अपने हत्यार लेकर बैरकों से बाहर निकल आए तोपों पर तैनाद भारतिये सिपाहियों ने जरा सी भी देर नहीं की उन्होंने च्छाबनी पर अंग्रेजों के हमले को विफल करने के लिए तोपों के मूँ मोर दिये प्रांतिकारी सिपाहियों का उद्देश्य था हत्यार और खजाना अपने कबजे में लेकर दिल्ली की ओर बढ़ना जोथपुर और जैपुर में उनका रास्ता रोपने वाले अंग्रेजों को मूखी खानी पड़ी उधर नीमच के क्रांतिकारी चित्तोड हम्मीरगड और बनेडा स्थित अंग्रेजों के ठिकानों पर हमला करते हुए दिल्ली की तरफ चल दिये निमबाहिडा की जनता ने उन्हें भोजन रसद आ दिदी उधर एरनपुरा की सेनिक टुकडी जब मारवार के रास्ते दिल्ली की ओर बढ़ी तो आउवा के ठाकुर कुशाल सिंग भी उनके साथ हो लिए उन्होंने बिथूरा नामक स्थान में कर्नल हीत को हराया 18 सितंबर 1857 को राजिस्थान के एजेंट टु गवर्न जरनल जॉर्ज लॉरेंस के साथ आउवा में एक बार फिट अपकर हुए जॉर्ज लॉरेंस हार गया और क्रामतिकारी बिल्ली की ओर बढ़ गए उदर भरतपुर में महराजा ने विद्रोही सेना का रुख देखते हुए अंग्रेज अफसर मेजर मॉरिशन को सला दी कि वो भरतपुर छोड़कर चला जाए मजबूर मॉरिशन 8 जुलाई 1857 को चला गया 11 जुलाई 1857 को अलवर में भी विद्रोह छड़ गया अलवर और आसपास के गाउं की जनता भी सिपाहियों के साथ हो गई उसने आग में घी का काम किया जैपुर में नवाब विलायत खां निया उस्मान खां और सादुल्ला खां की क्रांति यूजना विफल हो गई और उन्हें बंदी बना लिया गया इसी समय टोक की सेना ने भी विद्रोह कर दिया नीमच से आये क्रांतिकारी सिपाहियों के साथ मिलकर नवाब से धन्वसूल किया और फिर दिल्ली की ओर चल पड़े मेवार के असंतुष्ट सामन गुप्त रूप से राजिस्थान की क्रांतिकारी सेनाओं की लगातार मदद करते रहें वहां विद्रोह भड़कने की पूरी आशंका थी क्रांतिकारी सिपाही जब दिल्ली पहुंचे तो अंग्रेजी सेना ने दिल्ली पर घेरा डाला हुआ था क्रांति दल ने पीछे से हमला बोल दिया अंग्रेजों को हतना पड़ा राजिस्थान में सन 1857 की क्रांति का एक महत्वपूर्ण केंद्र था कोटा पुलिटिकल एजेंट मेजर बर्टन ने महराव से कहा कि वो जैदयाल रतनलाल और जियालाल नामक अधिकारियों को उसके हवाले कर दें इस बात पर भारतिय सिपाहियों और अंग्रेजों में मार काट छड़ गई मेजर बर्टन और उसके दोनों बेटे भी मारे गई इतिहासकार लिखते हैं कि कोटा के क्रांतिकारी इतने जोश में थे कि उन्होंने मेजर बर्टन का सिर कात कर पूरे शहर में थुमाया किन्तु इसके बाद अंग्रेजों ने कोटा के विद्रोव को दबाने के लिए दमन चक्र चलाया 1857 की क्रांति की लप्ते सारे देश में बराबर फैलती जा रहे थे देश का मध्य भाग भी विद्रोव की आग में चलने लगा था ग्वालियर, ललितपुर, छटरपुर, सागर, विजयरागवकड, रीवा, दमो, जबलपुर, मंडला, रायपुर, रामगड आधी जगाहों पर क्रांति फैल गए जबलपुर के पास पुर्वा में राजा शंकर शाह ने अपनी कोठी से ही क्रांति संचालन की योजना बनाई थी 52 रेजिमन की सिपाहियों का आना जाना बराबर बना हुआ था किन्तु किसी घद्दार ने ये बात अंग्रेजों तक पहुँचा दी 14 सितंबर 1857 को कैप्टन क्लर्प ने अंग्रेज सिपाहियों के साथ राजा शंकर शाह और उनके बेटे रगुनाद शाह को गिरफतार कर लिया चटपट मुकदमा चला और दोनों बात बेटे को अगले ही दिन तोपों से बांद कर उला दिया गया राजा शंकर शाह और उनके बेटे रगुनाद शाह के बलिदान से सारे क्षेत्र में अंग्रेजों के प्रती ख्रणा फैल गई भारत ये सिपाहियों ने उसी रात विद्रो की खोशना कर दी इसी घटना से बेचैन होकर विजयरागवगड के राजा सर्यू प्रसाद में भी विद्रो की खोशना कर दी राजा सर्यू प्रसाद की उन्रे उस समय 17 साल की थी उसकी सिपाहियों ने अंग्रेजों के घोड़े छीन लिये बाद में रीवा से अंग्रेज सेना आई ख्राम्तिकारी सेना से युद्ध हुआ पराजित हुने के कारण राजा सर्यू प्रसाद फकीर का वेश बनाकर वहां से निकल गए परन्तु अंग्रेजों ने उन्हें सन 1864 में गिरफतार कर लिया जबलपुर में उन पर मुकदमा चला और काले पानी की सजा दी गई किन्तु राजा सर्यू प्रसाद स्वाभिमानी व्यक्ति थे उन्होंने आत्महत्या कर ली और इस तरह एक और स्वत्रंतिता सेनानी शहीद हो गया इनी दिनों बघेल खंड के स्वत्रंतता वीर ठाकुर रणमत सिंग ने अजयगर में अंग्रेजों का शासन खत्म किया और नोगाउं छावनी पहुँचे जहां क्रांतिकारी सेना उनसे मिल गई ठाकुर रणमत सिंग उस समय के क्रांतिकारी नेता तांत्या टोपे और कुवर सिंग से संपर्ग बनाए हुए थे ठाकु रनमत सिंग का युद्ध केवल अंग्रेजों के खिलाफ ही नहीं था बलकि उन सभी राजाओं के खिलाफ भी था जो अंग्रेजों का साथ दे रहे थी दिलसाय नामक स्थान पर उन्होंने जन्रल केसरी सिंग को पराजित किया फिर लिफ्टिनेंट ओस्बर्न की सेना से क्योटी के किले में भयंकर भडंत हुई अनेक भारतिये वीव शहीद हुई ओस्बर्न मारा गया विजई ठाकुर रनमत सिंग रीवा में आकर अपने घावों का इलाज कराने लगे अंग्रेजों ने रीवा के महराजा रगुराज सिंग कर दबाद ढला कि वो रनमत सिंग को गिरफतार कराने में मदद करें